सुबह दस बजे से लेकर ग्यारह बजे के बीच में उपस्थित हूँ आप सबके सामने। आज जिनकी कुंडली लेकर के आया हूँ, इनका नाम है रंजीत। चिकमंगलूर, कर्नाटक, 18 अगस्त 1990, बारह बज के बाईस मिनट। इस आधार पर कुंडली कृष्ण पक्ष के द्वादशी त्रयोदशी के चंद्रमा पापक होते हैं। मन प्राइवेट की तरफ भागेगा और धन जो है वो टिकने में देर करेगा। बजट बनाने में मुश्किल होती है, परेशानियाँ बढ़ती हैं और मन की परेशानी ज्यादा बढ़ती है। मतलब आपको सबसे ज्यादा जिस चीज पे काम करने की आवश्यकता है आने वाले दिनों में या अभी या वर्तमान में या हमेशा, वो मन पे है। दूसरे नंबर पे अगर देखते हैं बात, तो आपकी कुंडली बनती है सात नंबर से। मतलब मूलतः ये सात नंबर कहाँ लिखा होता है? यहाँ। जो बैलेंस करने की राशि है वो लग्न में बनी है। मंगल ने देखा है, मंगल इस कुंडली के लिए मांगलिक दोष पैदा करेंगे क्योंकि और मारक भी होते हैं इस कुंडली के लिए। मंगल सबसे प्रथम श्रेणी के मारक होंगे। दूसरे नंबर पे शुक्र होंगे जो कि अष्टम भाव के और लग्न के अधिपति होने के बावजूद, लेकिन यहाँ पे शुक्र का मारकत्व तो कमजोर होगा क्योंकि उनकी मूल त्रिकोण राशि लग्न में बनी है और गौण राशि अष्टम भाव में बनी है। तो प्रथम श्रेणी के मारक मंगल ही होंगे। दूसरे नंबर पे शुक्र को हटा दीजिए, वो तीसरे पे चले जाएँगे, दूसरे नंबर पे गुरु हो जाएँगे क्योंकि इनकी एक राशि तृतीय भाव में। इस कुंडली में शुक्र अच्छे नहीं हो, गुरु अच्छे नहीं होते, शुक्र अच्छे होते हैं, मंगल अच्छे नहीं होते, सूर्य अच्छे नहीं होते, पापक होते हैं, वो पाप फल देते हैं। पाप फल का मतलब क्या है? अपनी दशा में मानसिक संताप बढ़ा देंगे, कष्ट दे देंगे। धन की हानि तो नहीं होती है, धन के मामले में कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन मन चिंतित रहता है, एक जल्दबाजीपन की स्थिति होती है। और व्यक्ति का जन्म शनिवार और मंगलवार को अगर हुआ हो, तो जैसे इनका जन्म शनिवार मंगलवार के करीब, मंगलवार के करीब है, तो ऐसी स्थिति या शनिवार, शनिवार को ही है शायद इनका जन्म जो हुआ है वो हुआ है शनिवार को। तो शनिवार को जब होने के कारण व्यक्ति एक्सपेक्टेशन जो होता है वो जीवन से बहुत ज्यादा रख लेता है, लेकिन लाभ की स्थिति ऐसा नहीं है कि नहीं है, है, पर वो चाहे जितना उसको दे दीजिएगा उसका पेट कभी भरता नहीं है। हाँ, संतोष की प्रवृत्ति थोड़ी कमजोर हो जाती है। अगर ये बात नहीं है जो मैं बोल रहा हूँ तो निसंदेह हो सकता है कि दशा का प्रभाव हो, दशाएँ बदलेंगी, चीजें बढ़ जाएँगी। और वो दशा कब? व्यक्ति की कुंडली में जब शनि की दशा आएगी तब व्यक्ति थोड़ा उग्रवादी सोच का हो जाता है। जब सूर्य की दशा आएगी तब। आपकी कुंडली में मंगल हैं, लग्न को देख रहे हैं, मांगलिक दोष पैदा कर रहे हैं। हालाँकि इस कुंडली के लिए वो दोषी होंगे और हैं भी। इस कुंडली की सबसे अच्छी बात क्या है वो पहले बता दूँ। सबसे पहले कमजोरी वाली बात, चंद्रमा ठीक नहीं है, उनको ठीक करना होगा। शिव जी का दर्शन, अमोघ शिव कवच का पाठ, दुर्गा जी का दर्शन, यह या दुर्गा चालीसा का पाठ या देवी कवच का पाठ, ये बहुत आवश्यक है।
हाँ, कार्तिकेय, कार्तिकेय की जो आ, कहानी है आ, वो आप पढ़ सकते हैं शिव पुराण में, उनकी उत्पत्ति की कहानी। या फिर आप अगर धन भाव, भाग्य भाव को देखते हैं तो भाग्य का भाव बलि है, भाग्य भाव के अधिपति भाग्येश बलि हैं। सूर्य के साथ स्वग्रही होकर के, जहां सूर्य अति विशिष्ट कारक होकर के बैठे हैं, गुरु उनके पीछे बैठे हैं, इस, इसका मतलब है कि भाग्य का बल भी बढ़ेगा और साथ ही साथ लाभ का बल भी बढ़ेगा। भाग्य के अधिपति बलवान हो रहे हैं, उच्चाभिलाषी हो रहे हैं, सूर्य के साथ बैठ करके व्यक्ति के जीवन में संपूर्ण चीजें प्राप्त कराने का योग लगा रहे हैं। व्यक्ति जो चाहेगा वो उसे जरूर मिल जाए, पर उसकी चाह और इच्छा कभी खत्म नहीं होती है। क्लियर है? लग्न के अधिपति अगर जन्म कुंडली के दशम स्थान में बैठे हों, ये व्यक्ति को तुरंत ही अपने पैरों पर खड़ा कर देते हैं। और साथ ही साथ अगर केंद्र में तीन शुभ ग्रह बैठे हों तो ये अजीब तरीके का एक बड़ा ही सौभाग्यशाली योग बन जाता है। राजयोगों की भांति ये परिणाम करने वाला या समस्त प्रकार के राजयोगों का परिणाम देने वाला, क्योंकि गुरु उच्च के और चंद्रमा के साथ। लेकिन समस्या ये है बंधुजन कि आपकी कुंडली में जो डिग्री बनी है वो चंद्रमा दो डिग्री के मृतप्राय, मंगल जन्म कुंडली में बैठे हैं उनतीस डिग्री के मृतप्राय, उसके बाद बुध जन्म कुंडली में सत्ताईस डिग्री विषम संख्या की राशि में मृतप्राय, तो तीन ग्रह मृतप्राय। इस कारण से व्यक्ति को कई बार उसके कार्य क्षेत्र में ठीक ठाक होती है, पर कंपटीशन बरकरार रहता है। व्यक्ति प्राइवेट नौकरी करता है, मल्टीनेशनल कंपनी में अच्छे पद पे काम करता है, लेकिन पद के जाने का खतरा हमेशा बना रहता है। बॉस के साथ हमेशा संबंध अच्छे रखिए, बुद्धिमान आप हैं, क्योंकि सूर्य और बुध की दृष्टि पंचम भाव पे पड़ रही है, जहां के अधिपति शनि इसे देख रहे हैं तीसरी दृष्टि से वापस। इसका मतलब है संतान का सुख और पति का प्रेम, पत्नी का प्रेम दोनों मिलेगा, यश भी मिलेगा, क्योंकि तुला लग्न की कुंडली में शनि कारक होते हैं और वो संपूर्ण मजबूत होने हो अगर तो और भी कहना क्या, लेकिन वो मजबूत नहीं है। डिग्री में 25 डिग्री के होकर के विषम संख्या की राशि में बैठ करके मृतप्राय हो रहे हैं। इसका मतलब है कि वो चार ग्रह जन्म कुंडली में मृतप्राय, प्राइवेट नौकरी ही करनी होती है। राजनीति का लाभ मिलता है। आपकी कुंडली में गुरु और चंद्रमा का यहाँ बैठना शुक्र पद देता है, व्यक्ति को राजनीति में इंटरेस्ट होता है। आपकी कुंडली के लिए राशि मीन, मिथुन और कुंभ अच्छी होगी। तुला राशि भी अच्छी है, मकर राशि भी अच्छी है, कुंभ राशि अच्छी है, मेष राशि थोड़ी कमजोर, मीन राशि कमजोर, अष्टम भाव में बनने वाली वृषभ राशि आपको सामान्य व्यवहार करने वाली बनाएगी। पर सबसे अच्छी जो बात होगी इस कुंडली के लिए, वो अंक जो सबसे अच्छा होगा वो आपकी कुंडली के लिए होगा दस या एक संख्या बहुत अच्छी होगी आपके लिए, एक नंबर अच्छा होगा। दूसरे नंबर पे अगर बात करें तो अगर दिशा में तो दक्षिण दिशा की तरफ आपको बढ़ना चाहिए।
आग्नेय कोण होता है, दक्षिण और पूर्व, आप इस दिशा में जा सकते हैं। आपकी कुंडली में अच्छा क्या है? आपकी कुंडली में अच्छा है लग्नेश का दो दो शुभ ग्रहों के साथ बैठना और केंद्र में दशम स्थान में अगर भाग्य भाव के अधिपति के पीछे, ध्यान से समझिएगा, बड़ी अद्भुत बात है, भाग्य भाव के अधिपति के पीछे ही तीन तीन शुभ ग्रह और केतु भी साथ में बैठ करके उसकी शुभता को और वृद्धि दे रहे हैं, तो ये महाभाग्यशाली योग लग जाता है, जो भाग्य के साथ साथ प्राप्त कराने का अखंड सौभाग्यशाली योग लगा देता है, जो व्यक्ति को धन, संपत्ति, पति, पत्नी, प्रेम, सौंदर्य, ऐश्वर्य, संपत्ति सब दे देता है। पर कमजोरी कहां बताओ, बताओ। अष्टम भाव के अधिपति भी जन्म कुंडली में चंद्रमा के साथ बैठे हैं। अष्टम और दशम के अधिपति के एक साथ बैठना ये व्यक्ति को अपडेट रहने का इशारा करते हैं। आपको हमेशा अपडेट रहना होगा और हमेशा ही नए नौकरी को अपने पास रखना होगा कि उस पर कोई खतरा तो नहीं है, लेकिन फिर भी आपके पास हमेशा एक जो है वो एक कंपटीशन हमेशा बना रहेगा दूसरों से रिप्लेस किए जाने का, क्योंकि चंद्रमा है और मृतप्राय है, दशम स्थान में बैठा है। आप अगर चाहें तो नौकरी तो आपको वैसे भी करनी है, लेकिन अगर अपना कुछ पार्ट टाइम करना चाहते हैं तो ये चंद्रमा और शुक्र आपको ब्यूटी प्रोडक्ट्स या कोई ऐसे सामग्री जहां पे आप पार्ट टाइम में जाकर के अपनी पत्नी के साथ या पत्नी के नाम पे या माता के साथ या माता के नाम पे व्यवसाय कर सकते हैं। आपकी कुंडली में इसका योग है, पर वो अभी नहीं। व्यवसाय आपकी कुंडली में और दाम्पत्य बहुत अच्छा है, आप मंगलिक हो, चंद्रमा से आ, तो मंगलिक नहीं है, लेकिन आप लग्न कुंडली से मंगलिक हैं और उस पे राहु केंद्र में, इधर तीन ग्रह केंद्र में है तो कोई समस्या नहीं है, लेकिन यहाँ पे राहु का बैठना ये घर में कलह मचा देता है या व्यक्ति को कई बार माता के स्वास्थ्य को कमजोर करने का कारण बन जाता है। गैस्ट्रिक पेशेंट या कई बार अतड़ियों की समस्या या कई बार व्यक्ति को हड्डियों का दर्द व्यक्ति की माता को या व्यक्ति को स्वयं को दे देता है। सूर्य बहुत बढ़िया बैठे हैं, अति विशिष्ट कारक भाव में बैठे हैं। शुक्र और चंद्रमा व्यक्ति के दाम्पत्य को अच्छा पर व्यक्ति को भौतिकवादी और देहवादी बना देते हैं। व्यक्ति काम कला का निपुण होता है और स्त्री के वश में रहने वाला होता है। गुरु और चंद्रमा एक साथ बैठे हैं, इस बात को समझने की बात है। गुरु कौन है? छठे भाव के अधिपति और तीसरे भाव के अधिपति, त्रिक भाव के अधिपति लग्नेश के साथ बैठे हैं। इस वजह से प्रतियोगिता हमेशा बनी रहेगी और व्यक्ति को पेट का रोग भी हो सकता है। लग्नेश के साथ छठे भाव के अधिपति का दशम में बैठना पेट की समस्या को देने वाला, मसाला ज्यादा नहीं, बाजार का सामान बिल्कुल बंद, और लिक्विड ज्यादा लेना है, ठोस चीजें कम लेनी है। मसाला, तीखा, नमकीन, खट्टी चीजें बिल्कुल कम कर दीजिए, क्योंकि गुरु अगर लग्नेश के साथ बैठे हैं तो ये आपको यही इशारा कर रहे हैं, गुरुवत हो जाइए, शांत हो जाइए। आपकी कुंडली में गुरु जो बैठे हैं वो बैठे हैं पुष्य नक्षत्र के पहले चरण में और डिग्री छह डिग्री वृद्ध होकर के बैठेंगे, क्योंकि ये सम संख्या की राशि है, तो वृद्ध हो गए, गुरु वृद्ध, उसके पास अनुभव है, लेकिन व्यक्ति आध्यात्मिक उन्नति चाहता है पर वो सफल उसमें हो नहीं पाता है, क्योंकि प्रेशर जो है उसको अपनी पोजीशन को बरकरार रखने का। और वो क्यों? क्योंकि चंद्रमा कमजोर है, वो डर रहा है हमेशा कि कहीं पोजीशन गायब ना हो जाए, लेकिन वो नहीं जाएगी क्योंकि सूर्य बैठे हैं मजबूत होकर के। सूर्य ठीक है, सूर्य आपकी कुंडली में मूल त्रिकोणस्थ होकर के बैठे हैं, एक डिग्री के दस डिग्री तक वो बड़े अच्छे होते हैं, बीस डिग्री तक वो बड़े अच्छे होते हैं, दस डिग्री तक मूलतया बड़े अच्छे हैं, पंद्रह डिग्री तक भी वो अच्छे परिणाम करेंगे। तो आपकी कुंडली में वो बाल अवस्था के हो जाएंगे, दस डिग्री के हैं वो, पर वो बड़े अच्छे परिणाम करेंगे। इसका मतलब है कि व्यक्ति के पास नैतिक तत्व है, उसका मोरल वैल्यू है, वो मोरल वो एक इंटीग्रिटी बना करके रखने वाला है, उसके पास प्रभाव की कमी नहीं है, उसका आत्मविश्वास चरम लेवल पे है, बुद्धिमान है, कुशाग्र बुद्धि का है, चीजों को समझने वाला है, रणनीति करने वाला है, क्योंकि मंगल देख रहे हैं लग्न को। मंगल की चौथी दृष्टि नीच की पड़ेगी और चंद्रमा यहां बैठे हैं, जिस वजह से यहां पे एक तरीके से बड़ा भीषण द्वंद्व होगा। किस चीज के लिए? धन संपत्ति और स्थायी संपत्ति प्राप्त करने में व्यक्ति को दिक्कत होगी, मशक्कत होगी। इस वजह से आपको बजट बना करके चलना ही होगा। मंगल की सातवीं दृष्टि ये भी बहुत अच्छी नहीं है, क्योंकि यहाँ के अधिपति भले लक्ष्मी योग पैदा कर रहे हैं, लेकिन दसवीं दृष्टि के बाद, सातवीं के बाद आठवीं, धन को खर्च करने का प्रभाव। व्यक्ति बजट इकट्ठा करता है पर सामने से कोई ना कोई ऐसा काम आ जाए कि सब खत्म, लेकिन हाँ बनता रहेगा क्योंकि अपनी राशि को देख रहे हैं। शनि की दृष्टि यहां पे, शनि की दृष्टि यहां पे, आध्यात्मिक सुख और व्यक्ति को निर्वैर होना। बुध और शनि की दशा में व्यक्ति जो होता है वो अकेलेपन का शिकार होता है। चंद्रमा जब जन्म कुंडली में मृत प्राय हो जाते हैं तो कई बार पत्नी भी सहयोग नहीं करती है और कई बार अपने बल पे ही व्यक्ति को अपना सब करना पड़ता है। किसी पे भरोसा तो वैसे भी नहीं करना चाहिए, आप तो बिल्कुल भी ना करना। और एक बात और बताता हूं, सूर्य और बुध आपको बहुत बढ़िया बना रहे हैं, आपके का पास पैसे की कभी भी कमी नहीं होगी, इसका बल आपके पास हमेशा रहेगा। राहु यहां बैठे हैं, कभी किसी पे भरोसा नहीं, वो मित्र की राशि में बैठे हैं, अपनी राशि में नहीं बैठे हैं, मित्र की राशि में भी बैठे हैं पर फिर भी घर में कभी-कभी कलह का वातावरण बना देते हैं। राहु की दृष्टि अष्टम भाव पे पड़ रही है, उच्च की दृष्टि आयु है, और शनि यहाँ के अधिपति या कारक, अधिपति तो नहीं पर कारक, और यहाँ के अधिपति चंद्रमा जैसे ग्रह के साथ बैठे हैं जो कि कमजोर है, इस वजह से व्यक्ति को शीत जनित बीमारियां, सर्दी खांसी जुकाम या रक्त से संबंधित समस्या होती है, बीपी की समस्या बढ़ जाती है, क्योंकि हालांकि ऐसी समस्या बड़ी कमजोर है, कम बार है। चतुर्थ भाव के अधिपति शनि के ऊपर किसी भी ग्रह का कोई प्रभाव नहीं है और कोई भी ग्रह उन्हें देख भी नहीं रहा है, लेकिन शनि के ठीक आगे राहु बैठे हैं, इस वजह से यहाँ पे कई बार माता के स्वास्थ्य को कमजोर होते देख रहा हूं। ये बात ध्यान रखना होगा। व्यक्ति चिंतित रहता है भविष्य को लेकर के हमेशा ही। दूसरों की गलतियों से सीखने का प्रयास करिए, हालांकि वो व्यक्ति सीखता भी है। दूसरा अगर दस रुपया लगा करके कोई व्यवसाय करे तो इसके दिमाग में तुरंत ही ये बात आती है कितना बेवकूफ है, अगर यही पैसा यहाँ लगा देता तो ज्यादा लाभ कमा लेता, मेरे पास अगर होते तो मैं ये काम कर सकता। दूसरों को दिमाग देने की इच्छा है पर वो दे नहीं पाता, हालाँकि कई बार वो चुरा लेता है और चीजों को कई बार जहाँ पे खुश होना चाहिए वहाँ नाराज हो जाता है, जहाँ नाराज होना चाहिए वहाँ खुश हो जाता है। ये बात है, इसको बैलेंस करना होगा। आपके पास आपका, आपकी आत्मा मजबूत है, आपका आध्यात्मिक ज्ञान बढ़िया है, आपका आशीर्वाद आपके पास है, आपके पितरों का आशीर्वाद है, आपके भाग्य का बल आपके पास है, आपकी बुद्धि आपके पास है, आपका पराक्रम आपके पास है, आपके पास डोमिनेटिंग नेचर है। आप इसको आगे बढ़ाइए, झंडा अपने हाथ में लीजिए, अपने साहस पे और अपने बल और पराक्रम पे भरोसा करिए और आगे बढ़िए। कोई भी आपको हरा नहीं सकता है, क्योंकि आपकी कुंडली में मंगल जो हैं वो देख रहे हैं। अलग बात है कि वो हर जगह आपकी कुंडली में सप्तम भाव में बैठ रहे हैं, यहाँ उच्च के, यहाँ मित्र की राशि में, यहाँ अपनी राशि में। मंगल और सूर्य आपकी कुंडली में बहुत अच्छे हैं। इसका आप सही तरीके से इस्तेमाल अगर करेंगे तो ये मारक होने के बावजूद भी अच्छे परिणाम देने वाले बन जाएँगे। क्यों? क्योंकि गौर करिए, उससे केंद्र में गुरु और चंद्रमा और शुक्र जैसे शुभग्रह जो बैठे हैं, इसका मतलब है कि दाम्पत्य का सुख बहुत ज्यादा बढ़िया है और विवाह होने के बाद ही भाग्योदय भी होगा, पक्की बात है। चतुर्थ, अ, द्वितीय भाव के अधिपति द्वितीय भाव में, उच्च के सूर्य और नवम भाव के अधिपति शनि जो है वो जन्म कुंडली में यहाँ बैठे और यहाँ पे शुक्र स्वग्रही। शुक्र स्वग्रही, दाम्पत्य का प्रेम, पत्नी का प्रेम, पुत्र का प्रेम, समाज का प्रेम, प्रतिष्ठा, पद प्रतिष्ठा, सब कुछ। यहाँ छठ-, चतुर्थ भाव के अधिपति बुध जन्म कुंडली में मंगल के साथ, शिक्षक या कई बार उसी क्षेत्र से काम करने वाली पत्नी या कंप्यूटर पे बैठ करके काम करने वाली पत्नी, टेक्निकल क्षेत्रों से टेक्निकल एडवाइजर या कई बार बैंकिंग सेक्टर से नौकरी करने वाली, कंप्यूटर पे काम करने वाली या कई बार एजेंट वगैरह की क्षेत्र से स्थिति में बनती है ये बात। यहाँ पे 4 नंबर की राशि बनी है जहाँ के अधिपति चंद्रमा जाकर के भाग्य भाव में बैठे हैं, राहु मंगल यहाँ पे। कर्म क्षेत्र ठीक है और व्यक्ति की कुंडली में शुक्र बारहवें भाव में, कर्म में पैसे भी हैं वो भी ठीक है, पर व्यक्ति कई बार खर्च नहीं करना चाहता है, कंजूस प्रवृत्ति का है, गंभीर बोल देता है कि मेरे पास नहीं है, ऐसी स्थिति होती है। भाग्य ठीक है, एकादशवां भाव भी ठीक है, यानी कि भाव कौन कौन से अच्छे बने तो पंचम, अ, नवम, अ, एकादशवां, नवम, सप्तम, एकादश, अ, तृतीय, पंचम, लग्न ठीक, लग्नेश ठीक, लग्न बहुत बढ़िया, तीन तीन ग्रह एक साथ केंद्र में, केंद्र के तीन घर भरे हैं जिसमें से दो ही कहेंगे, राहु को तो गिनेंगे नहीं, तो तीन घर यहाँ, एक यहाँ, चार ग्रह जो हैं वो केंद्र में हैं। शनि बढ़िया बैठे हैं, इससे पंचमस्थ मंगल, शनि का बल बढ़ेगा, इस भाव का बल बढ़ेगा क्योंकि शुक्र बैठे हैं, भाग्य का बल बढ़ेगा या भाग्येश का बल बढ़ेगा क्योंकि शुक्र बैठे हैं चंद्रमा और के-, गुरु के साथ। केतु यहाँ पे बैठ करके व्यक्ति को कई बार डिमोलिश करेंगे, कम पैसों पे नौकरी करवाने वाला बना देते हैं। आपकी कुंडली में सूर्य के बाद चंद्रमा, मंगल, बुध, और शनि मृतप्राय हैं, बाकी के ग्रह जो हैं वो वृद्ध होकर के बैठे हैं, शुक्र और गुरु, इन लोगों को बल देना होगा। तो करना क्या चाहिए? देवी दुर्गा की उपासना, राम रक्षा स्तोत्र का पाठ, प्रत्येक दिन किसी मंदिर का दर्शन, और अभी आपकी कुंडली में बुध की दशा चल रही है और आपकी कुंडली के लिए वो पंचम नवम भाव के अधिपति होने के साथ साथ भाग्य बारहवें भाव के अधिपति होकर के लाभ में बैठे हैं, लाभ देंगे। और विदेश से जुड़ करके ही काम करिएगा। जब कभी भी नौकरी ढूंढनी हो तो बाहर की नौकरी ही आपको लाभ करेगी, क्योंकि अष्टम भाव के अधिपति शुक्र दशम में बैठे हैं, बारहवें भाव के अधिपति पंचम भाव को देख रहे हैं। यहां पे स्वग्रही मंगल आपके जीवन में आने वाली प्रत्येक प्रकार की समस्या का अंत करेंगे। यहां गुरु की स्थिति छठे भाव पे पड़ रही है। प्रतियोगिता को और जीवन में आने वाली प्रत्येक प्रकार की समस्या को बिना झगड़े के, बिना किसी लहू बहाए आप आराम से यूं निपटा लेंगे। आपके पास बल है, ज्ञान है, बुद्धि है, पर बल का इस्तेमाल मत करिए, ज्ञान और बुद्धि का इस्तेमाल करिए। आपकी प्रत्येक प्रकार की समस्या का अंत यूं निकल जाएगा। दुश्मन वगैरह की स्तुति, दुश्मन की स्तुति यहां से भी देखी जाती है, यहां से भी देखी जाती है। ये दोनों भाव के अधिपति ठीक बैठे हैं, खराब नहीं है, गुरु उच्च के बैठे हैं। किम कुर्वन्ते सर्वे ग्रह यश केंद्र बृहस्पति, हंस योग लगा है कुंडली में, पर चंद्रमा कमजोर है, इस वजह से वो परिणाम कम देगा। शुक्र और चंद्रमा एक साथ बैठे हैं, दाम्पत्य में पत्नी सुंदर मिलती है और सुंदर पत्नी का मालिक होता है। पत्नी बहुत ज्यादा ऊंची तो नहीं आती है, पर संबंध चंचलात्मक होता है, थोड़ा कठोर भी होता है। मंगल वहां का अधिपति वहीं बैठा है, ससुराल से धन और साम्राज्य और संपत्ति भी प्राप्त होता है। ये आपकी कुंडली है। अब केतु आने वाले हैं 2027 से। वो केतु आपकी कुंडली में कुछ उथल-पुथल भी मचाएंगे, क्योंकि केंद्र में बैठे हैं और नक्षत्र पुष्य का है। शनि जो है वो इस कुंडली में योग कारक होते हैं, तीसरे भाव में बैठे हैं, मेहनत बढ़ेगी। और केतु के बाद जब शुक्र की दशा आएगी तो शुक्र की दशा अच्छी जाएगी। वैसे आपकी कुंडली में अगर मैं होरा कुंडली देख रहा हूं तो होरा कुंडली में सूर्य को छोड़ करके बाकी जितने भी ग्रह की दशा है आपके लिए अच्छी जाएगी, सूर्य को छोड़ करके। तो शुक्र के बाद सूर्य आएंगे, अभी बाद में है वो काफी, क्योंकि शुक्र की दशा अभी लंबी चलेगी। केतु के बाद अभी शुक्र, शुक्र के बाद सूर्य। आपकी कुंडली में संतान वगैरह के लिए अगर देख रहा हूं तो संतान का सुख है, बहुत बढ़िया है, उसमें कोई समस्या नहीं है। ऑपरेशन भी हो सकता है, ऐसी स्थिति भी हो सकती है, एक दो बार गर्भ नष्ट हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है, लेकिन मिल जाएगी। संतति का सुख है, आपकी कुंडली का यश आपके पास है, आपकी कुंडली का धर्म आपके पास है, पितरों का आशीर्वाद आपके पास है, भाग्य का बल आपके पास है। आप आगे बढ़िए, अभी कोई भी समस्या नहीं है। विदेश से जुड़ करके ही हमेशा काम करिएगा, बस इतनी सी बात है। अब क्या बताऊं, ये समराइज कुंडली है। यहां मैं 20 मिनट में ही कार्यक्रम 25 मिनट तक ले जाकर के बंद कर देता हूं, क्योंकि यहां पे सिर्फ वही बताता हूं जो लोग पूछते हैं। एक बात और बताता हूं, आपकी कुंडली में मैंने दिशा बात बता रखी है, राशि कुंभ और मिथुन आपके लिए अच्छी होगी। उसके बाद कर्क राशि भी आपके लिए अच्छी होगी, पर सबसे ज्यादा अच्छी राशि आपके लिए जो साबित हो सकती है वो सिंह और मिथुन, ये दोनों अच्छी राशियां साबित हो सकती हैं। यहाँ पे मारक मंगल होंगे, दूसरे नंबर पे सूर्य होंगे, तीसरे नंबर पे चंद्रमा पापी होंगे और चौथे नंबर पे गुरु होंगे। शुक्र भी होंगे पर सबसे अंतिम में वो लग्नेश हैं और लग्नेश होकर के अष्टमेश भी होते हैं, इस वजह से कभी-कभी कष्ट दे देते हैं। ये स्थिति आपकी कुंडली की है। अगर संतान पैदा करना हो तो बुध की दशा का इंतजार कर लीजिएगा, अंतर प्रत्यंतर में भी चलेंगे वो। सूर्य की दशा में विवाह हो सकता है, चंद्रमा की दशा में विवाह हो सकता है। आपकी कुंडली के हिसाब से अगर विवाह की स्थिति देख रहा हूं तो 2022 के सातवें महीने से भी विवाह की स्थिति बन रही है। अगर 22 के सातवें महीने से भी देखें तो भी, और वैसे बहुत बढ़िया तरीके से 24 तक अभी आपकी कुंडली में विवाह का योग है। आपकी कुंडली अभी विवाह के लिए अगले साल से और भी ज्यादा एक्टिव हो जाएगी। गोचर की स्थिति भी अगर देख रहा हूं तो आपकी कुंडली में राशि कर्क की है, इस पर ढैया और साढ़े साती का तो कोई असर नहीं है, लेकिन इस भाव से अगर आप गौर करें तो गुरु जो है वो कुंभ राशि में जा रहे हैं, जो ठीक नहीं जा रहे हैं जब तक वो मीन में नहीं आते। और शनि आपकी कुंडली में मकर राशि में जा रहे हैं, जो सामने ही जा रहे हैं, इस वजह से व्यक्ति को व्यथित और चिंतित करते हैं। और इस कुंडली के लिए वो बहुत अच्छे होते हैं, बहुत अच्छे बैठे भी हैं, तो फिर भी वो खराब नहीं है, ठीक है। आपको बजरंग बली के हनुमान चालीसा का पाठ प्रत्येक दिन जरूर करना चाहिए, सरसों तेल का दीपक जरूर चढ़ाना चाहिए, घर में ही अर्पित कर देना जला करके, बहुत ज्यादा नहीं। और एक गणेश जी का मंत्र जो मैं भेजूंगा उसको जप करते रहिए और बाकी कुछ नहीं करना है। चीजें ठीक हैं और बिल्कुल व्यवस्थित है, अभी कुछ भी घबराने जैसी कोई बात नहीं है। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।